हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं रवीश और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। और आज हम बात करने वाले हैं 1983 World Cup की फेमस विक्ट्री की। अब आप सोच रहे होंगे कि यार 25 जून तो गुजर गया, लेकिन मैं 1983 World Cup की विक्ट्री की बात क्यों कर रहा हूं? तो दोस्तों 1983 World Cup विक्ट्री पर बनी फिल्म 83 का Trailer रिलीज हो गया है और डेट भी सामने आ गई है, 24 दिसंबर को यह फिल्म बॉक्स ऑफिस पर रिलीज हो रही है। कुछ दिनों पहले आपने इस फिल्म का टीजर देखा होगा। इस टीजर में कपिल देव के फेमस कैच को दिखाया गया था जो कि उन्होंने 1983 World Cup के फाइनल में लपका था और ये कैच था विव रिचर्ड्स का। और टीजर वहीं पे खत्म हो जाता है और इसी के साथ लोगो आता है 83। लेकिन अब इसका Trailer आ गया है और इसके Trailer में क्या खास बात है ये मैं आपको डिटेल से बताऊंगा। लेकिन आपने अगर अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन दबाना ना भूलें ताकि सबसे पहले नोटिफिकेशन दोस्तों आप तक पहुंचे। तो दोस्तों Trailer की शुरुआत यहां से होती है कि भारत का मुकाबला हो रहा है जिम्बाब्वे से और यह भारत के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट मैच है। लेकिन भारत के बल्लेबाज लगातार एक के बाद एक आउट हो रहे हैं, कपिल देव नहा रहे हैं और खिलाड़ी उनको बता रहे होते हैं कि भारत के विकेट गिर रहे हैं। लेकिन कपिल देव को लगता है कि सब मजाक चल रहा है। जब वो बाहर आते हैं तो उनको बताया जाता है कि भारत के 4 विकेट 9 रन पर गिर गए हैं। कपिल देव ये सुनकर चौंक जाते हैं। इसके बाद दोस्तों अगले शॉट में एंट्री होती है वेस्ट इंडीज टीम की। वेस्ट इंडीज की टीम एयरपोर्ट में नजर आती है और वो अपने अलग ही स्वैग में दिखाई देते हैं। वहीं भारतीय टीम को होटल पहुंचने के लिए बस भी नसीब नहीं होती। इसके बाद दोस्तों दिखाया जाता है टीम इंडिया का प्रैक्टिस सेशन, जहां कृष्णमाचारी श्रीकांत प्रैक्टिस कर रहे हैं और उन्हें गेंदबाजी करा रहे हैं मदन लाल। लेकिन कृष्णमाचारी श्रीकांत की डिक्शनरी में डिफेंस नाम की कोई टेक्निक ही नहीं है, वो बस एग्रेसिव शॉट्स खेलना चाहते हैं। और फिर दिखाते हैं कि भारतीय टीम पहुंची हुई है क्वीन एलिजाबेथ के महल में, जहां पे कि श्रीकांत जो है वो क्वीन एलिजाबेथ को गलती से आंख मार देते हैं। ये मेरे को लगता है कि कृष्णमाचारी श्रीकांत का जो यहाँ पे कैरेक्टर है उनको एक फनी कैरेक्टर के तौर पर भी इस्तेमाल किया गया है इस Movie पे। उसके बाद दोस्तों दिखाया जाता है कि भारतीय टीम से किसी को कोई उम्मीदें नहीं है और प्रेस कॉन्फ्रेंस हॉल में भी सिर्फ 2 या 3 पत्रकार बैठे होते हैं। और जब वो कपिल देव से पूछा जाता है वहां पे कि वो यहाँ क्या करने आए हैं, तो कपिल देव कहते हैं वो यहाँ जीतने आए हैं। फिर उनसे सवाल पूछा जाता है कि क्या World Cup जीतने की बात कर रहे हैं, तो फिर कपिल देव उन्हें रिप्लाई करते हैं कि आप इसके बारे में क्या सोच रहे हैं कि हम यहाँ क्या करने आए हैं। और दोस्तों इसके बाद दिखाया जाता है कपिल देव की 175 रन की महान पारी को जो उन्होंने जिम्बाब्वे के खिलाफ खेली थी। दोस्तों इसमें दीपिका पादुकोण जो है वो कपिल देव की वाइफ यानी कि रोमी सिंह का कैरेक्टर प्ले कर रही है, उनकी भी इसमें एंट्री होती है जो कपिल देव को इंग्लिश, कपिल देव की जो इंग्लिश है उसको करेक्ट करती हुई नजर आती है। जब कपिल देव बोलते हैं कि ये उनके लिए do and die match है, तो दीपिका पादुकोण हंसते हुए उन्हें बोलती है कि ये do and die match नहीं है, डू और डाई मैच है। दोस्तों इसके बाद भारत की जो फाइनल विक्ट्री होती है वो भी दिखाई जाती है, जिसमें क्लाइव लॉयड और कपिल देव टॉस करते हुए नजर आते हैं। और फिर जब भारत World Cup जीत जाता है तो फिर सारे खिलाड़ियों को जोश में दिखाया जाता है, सारे के सारे फैंस को भी जोश में दिखाया जाता है, सारे के सारे जो फैंस हैं वो भी जोश में नजर आ रहे होते हैं। और इसी के साथ जो Trailer है दोस्तों वो खत्म हो जाता है। तो दोस्तों Trailer काफी शानदार है, गूज़बम्प्स के लिए बहुत अच्छा Trailer है। 1983 World Cup की विक्ट्री एक ऐसी विक्ट्री थी जिसने परसेप्शन को चेंज कर दिया था पूरे वर्ल्ड सिनेरियो में कि भारत भी जो है वो क्रिकेट में डोमिनेट कर सकता है। ये सिर्फ इंग्लैंड, वेस्ट इंडीज या ऑस्ट्रेलिया का खेल नहीं है। अब दोस्तों बात करते हैं इसके जो कैरेक्टर्स हैं और जो इसको जो प्लेटफॉर्म जो दिखाया गया है उसके बारे में भी बात कर लेते हैं।
Kapil Dev के रोल में बहुत जच रहे हैं Ranveer Singh और मानना पड़ेगा Ranveer Singh हर फिल्म के साथ एक नई हाइट को अचीव करते जा रहे हैं दोस्तों। जैसा कि वो खिलजी बने थे तो उसमें भी उस कैरेक्टर को जिया था उन्होंने, और यहाँ पर भी ऐसा लग रहा है कि कपिल देव की जो फॉर्म है उसमें पूरा Ranveer Singh जो है वो घुस चुके हैं। जो उनका बैटिंग स्टाइल है, पूरा का पूरा जो उन्होंने शॉट्स लगाए, ऐसा लग रहा है कि कपिल देव ही खेलेंगे। दूसरी चीज जो सबसे अच्छी मुझे लगी Ranveer Singh के बारे में, हूबहू उन्होंने कॉपी किया है कपिल देव को, उनके बोलने के स्टाइल को भी, चाहे वो प्रेस कॉन्फ्रेंस वाली बात हो, चाहे वो मदन लाल को नेट प्रैक्टिस में समझाने की बात हो, या फिर दीपिका पादुकोण से जब वो बात कर रहे हैं, ऐसा लग रहा है कि उन्होंने कपिल देव की बोलने के स्टाइल को भी दोस्तों कॉपी किया है। तो Trailer को देख के तो मैं फुल मार्क्स दूंगा Ranveer Singh को और उनकी एक्टिंग को। कमाल के एक्टर हैं Ranveer Singh. दीपिका पादुकोण का जो गेटअप है दोस्तों वो भी बिल्कुल फिट बैठता है आ, रोमी सिंह के कैरेक्टर की तरह। रोमी सिंह जैसी दिखती है बिल्कुल दीपिका पादुकोण भी कुछ वैसी नजर आई है। बाकी सारे खिलाड़ियों का गेटअप भी कुछ वैसा नजर आया है। हाइट को लेकर मुझे थोड़ी प्रॉब्लम लग रही है। बलविंदर सिंह संधू जिनको बनाया गया उनकी हाइट थोड़ा कम है और दिलीप वेंगसरकर की हाइट भी काफी कम लग रही है। दोनों खिलाड़ी काफी लंबे हैं, तो डायरेक्टर कबीर खान को इस पर काफी ध्यान देना चाहिए था। दूसरी चीज जो दोस्तों कैनवस लग रहा है उसमें ऐसा लग रहा है कि 83 World Cup का मैच नहीं है, ये लग रहा है कि 2021 में ही लॉर्ड्स में कोई मुकाबला खेला जा रहा है। यहां तक कि जो क्राउड है और जो उनके कपड़े हैं वो भी कुछ ऐसा लग रहा है कि नए जमाने के 1983 की फील, यानी कि आज से इतने पुराने की जो फील है, 38 साल पुरानी जो फील है, वो इसमें थोड़ी सी मिस हो रही है। ऐसा लग रहा है कि ये आज की क्राउड यहाँ पे बिठाई गई है और आज की कैमरा टेक्निक्स का यूज किया गया है, जिसकी वजह से इतना जो सिनेरियो है वहां का वो ऐसा लग रहा है कि 1983 का नहीं है बल्कि 2021 में मैच हो रहा है। शायद इसमें थोड़ा सा वर्क करना चाहिए था। दोस्तों आपको क्या लगता है, आपने Trailer देखा है नहीं देखा है? Trailer देखा है, अगर आपने देख लिया तो प्लीज कमेंट सेक्शन पर बताएं कि आपकी क्या राय है।